हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे povidone iodine ointment के बारे में। जो ये ऑइंटमेंट होती है ये अलग-अलग ब्रांड नेम से मार्केट के अंदर अवेलेबल है, लेकिन आपने बहुत ही एक फेमस ब्रांड नेम सुना होगा, आपने Betadine ज़रूर सुना होगा, मोस्टली सबने सुना होगा। जो ये Betadine है, Betadine नाम से जो ये क्रीम आती है, ये चोट लगने पर यूज़ की जाती है, इस बात का आपको सबको पता होगा, ठीक है। तो इसी Betadine क्रीम के बारे में थोड़ा सा डिटेल में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, बड़े ध्यान से देखिएगा, इस ऑइंटमेंट का नाम है Povidone iodine. Iodine तो हमें समझ में आता क्या है, लेकिन जो ये पोविडीन है ना, povidone है, ये एक शॉर्ट नेम है। ये लिया गया है पॉलीविनाइल पाइरोलिडोन से। कैसे लिया गया है, यहाँ पर देखिए, पोली, पोली से तो पी ओ वर्ड लिया गया है, विनाइल से वी आई लिया गया है और पायरोलिडोन से डी ओ एन लिया है। ये देखिए डी ओ एन, और इन सबको मिला के क्या बोला गया, इन सबको मिला के बोला गया povidone. इसलिए इसका नाम क्या है, इसलिए इसका नाम है povidone iodine ointment. अगर आपसे पूछता है कि जो ये ऑइंटमेंट है povidone iodine, इसमें povidone का पूरा मतलब क्या है, तो आप अब बता सकते हो कि इसका पूरा मतलब है पॉलीविनाइल पायरोलिडोन, ठीक है। तो ये आपको कॉपी के अंदर नोट कर लेना है और आपको याद कर लेना है। आगे इसके यूज की बात करते हैं, कहाँ पे यूज किया जाता है। जो ये ऑइंटमेंट है ये एक एंटीसेप्टिक एजेंट की तरह काम करती है, यानी कि ये हमें इन्फेक्शन से बचाती है। जैसे कि मान लिया आपको चोट लग गई, तो चोट लगने के बाद जो वो घाव है, ठीक है, उस पर इन्फेक्शन का खतरा होता है। वो जो इन्फेक्शन है वो bacteria की वजह से भी हो सकता है, फंगस की वजह से हो सकता है, या फिर वायरस की वजह से हो सकता है, या फिर स्पोर्स की वजह से भी हो सकता है। तो किसी भी तरीके का इन्फेक्शन हो, उससे बचने के लिए जो ये ऑइंटमेंट है इसका यूज किया जाता है। जैसे कि आपको चोट लग गई है, छोटा मोटा कोई घाव हो गया है, वहाँ पे यूज़ कर सकते हो। आप तेज़ भाग रहे हो, आप एकदम से गिर गए, आपके हाथ में पैर में खरोंच आ गई है, वहाँ पे आप इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और इसका यूज़ कहाँ किया जाता है, जैसे कि सर्जरी से पहले भी किया जाता है और सर्जरी के बाद भी किया जाता है। सर्जरी से पहले तो किया जाता है जिस भी एरिया की सर्जरी करनी होती है, ठीक है, तो उस एरिया को क्लीन करने के लिए, डिसइनफेक्टेंट करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है, इस ऑइंटमेंट का। और सर्जरी के बाद जैसे कि टाके वगैरह लगाने के बाद भी उस एरिया को क्लीन किया जाता है इस ऑइंटमेंट से, ठीक है। तो ये इसका ऑल ओवर यूज किया जाता है, ठीक है। यूज के बारे में आपको पता चल गया होगा। अब बात करते हैं इसके डोज की, ठीक है। डोज कितनी है, यानी कि दिन में कितनी बार इसको लगा सकते हो आप। इसको अफेक्टेड एरिया पर जहाँ भी ज़रूरत है, मतलब जहाँ भी चोट लगी है, अफेक्टेड एरिया पे दो से तीन बार एक दिन में आप इसको लगा सकते हो। अब इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं। हालांकि इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकता है वो देखिएगा। अगर कोई व्यक्ति povidone iodine से एलर्जिक है, ठीक है, तो यानी कि उसको हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन है, यानी कि एलर्जिक है, तो उसको यूज़ नहीं करना है, ठीक है। लोकल इरिटेशन भी हो सकती है, ओके। तो ये कुछ नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट हैं जो ये होते हैं, ओके। तो अगर ये साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं या इनके अलावा कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है तो इसका यूज आपको बंद कर देना है और डॉक्टर से कंसल्ट करना है, ठीक है। आगे कॉन्ट्रा इंडिकेशन एंड वार्निंग, यानी कि कहाँ पे इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। वही है कि जो भी पेशेंट है povidone iodine से एलर्जिक हो उसको यूज नहीं करना चाहिए। प्रिकॉशन क्या है, यानी कि क्या सावधानी है। सावधानियाँ ये है कि ये केवल एक्सटर्नल यूज के लिए है, ठीक है। कभी भी इसको निगलना नहीं है। जैसे यहाँ पे क्यों बोला गया है निगलना नहीं है, जैसे क्रीम है उसको तो निगलना ही नहीं है, povidone iodine के गार्गल भी आते हैं, यानी कि जिसे गरारे कर सकते हैं, ठीक है, वो भी नहीं निगलने होते हैं, तो कभी भी इसको निगलना नहीं है। और आइज़ और नोज़ इनके कॉन्टैक्ट से बचाना है, इनके कॉन्टैक्ट में जो क्रीम है ये नहीं लेके आनी है। मान लिया आपकी आंख में ये क्रीम लग गई है तो उसको क्या है अच्छे से वॉश कर लेना है वाटर के साथ, और फिर डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना है अगर ज़्यादा आपको इरिटेशन हो रही हो तो, ठीक है। तो ये कुछ इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन एंड प्रिकॉशंस है। तो ये थी आज की हमारी वीडियो जिसके अंदर हमने Betadine यानी कि Cipladine या फिर कह सकते हो povidone iodine ointment के बारे में समझा, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो हम लेके आएंगे povidone iodine gargle के गार्गल से रिलेटेड, ठीक है। उस वीडियो का जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो जो वो गार्गल्स होते हैं उनके बारे में भी हम देखेंगे कि कहाँ पर उनका यूज़ किया जाता है, ठीक है, कितनी बार दिन में यूज़ करना चाहिए और कैसे यूज़ करना चाहिए, वो सारी बातें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। I hope आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।